नमस्कार हिंदी बिलटीन में आपका स्वागत है दोस्तों सावनेर शहर के एक लॉज में युवक की संदिक्त इस्थिती में मौत हो गई उसकी जेव में उत्तेजना पैदा करने वाली गोली पाई गई थी घटना रविवार की शाम को हुई थी अजय के साथ एक यूबती भी थी अजय के अचानक बेहोश हो जाने पर उसने धापे वारा में अजय के मित्र को जानकारी दी थी अजय के मित्र ने उसे अस्पाताल में दाखिल कराया वहाँ डॉक्टर ने उसे मृत घोशित कर दिया गटना की जानकारी सावनेर पुलिस को दी गई पुलिस ने पंचनामा कर बोडी पोस्ट माटन के लिए भेज दिया सरकारी अस्पाताल में अधिकारी ने बताया कि अजय की तबियत पहले से ही खराब थी साथ ही उसने उत्तेजक गोलिया खाई थी जिससे उसे दिल का दोड़ा पड़ा आपको बता दे कि इससे पहले भी कलमिश्वर पुलिस थाना अंतरगत ऐसा ही मामला सामने आया था जि में युवक की मौथ हो गई थी दोस्तों संभोग करने से पहले उतेजना ज्यादा उतेजित करने वाली टैबलेट खाना आजकल आम बात होई जिसकी वजह से यह मौथ हुई थी इससे पहले भी कई खबरे आई हैं जिसकी वजह से कई साइड इवेक्ट होते हैं खास बात यह है कि यह टैबलेट खाने के बाद लोगों का बीपी सुगर आधी जो है वह बढ़ जाता है रख्तिक चाप जिनको अगर प्रालोग है तो यह किसी को भी टैबलेट खाना नहीं चाहिए क्योंकि टैबलेट खाने के कई साइड इफेक्ट है लीगल तरीके से इसे बैन भ वह सकता है कि उसकी जो सेक्सुल पावर है स्टैमिना है उसकी उसमें थोरी से विर्द्धी हो करके 60 या 70 परसेंट तक हो जाती है लेकिन जैसे इस टैबलेट की जो असर है वह खतम होती है वह खतम होने के बाद में जो उसका किसी इंसान का जो नॉर्मल जो पहले 40 कम होने लगती है यानि जैसे आप टैबलेट खाते हैं वैसे आपका जो रियल स्टैमिना है वह कम होने लगता है ऐसा डॉक्टर से बाद चीत की तो डॉक्टर ने हमें इस चीज की जानकारी दी तो इसलिए इस तरीके का जो टैबलेट आजकल जो यह नौजवान यूजव झाल